Jubilant Pharmova के बारे में बात करेंगे। कंपनी के क्वार्टर नंबर तीन के नतीजे आ गए हैं, तो चलिए चेक करते हैं रिजल्ट कैसे हैं, क्या प्रतिक्रिया मंडे को हो सकती है, सब चीज़ों पर बात करेंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले हम लोग देखने वाले स्टैंड लोन बेसिस पे कंपनी की परफॉर्मेंस, जो यहाँ पे डेटा है वो मिलियन में आपको शो होगा, यानी जो भी इनकम है, मान लेते हैं थ्री वन टू थ्री इतना आपको इनकम दिख रहा है, तो ये लास्ट वाली डिजिट हटा के जो भी डिजिट है उसको करोड़ में पढ़ सकते हैं। अगर आप यहाँ पे इनकम देखेंगे तो उन्नीस बयालीस लिखा है, तो यहाँ पे दो अगर आप इग्नोर करेंगे तो ये करोड़ में आपको देखने को मिल जाएगा। तो 194 करोड़ की इनकम इस क्वार्टर में आई है। पिछले क्वार्टर में 204 करोड़ की इनकम थी, एक साल पहले 190 करोड़ की इनकम थी। तो क्वार्टर क्वार्टर इनकम कम है, साल दर साल ज़्यादा है। अब हम देखते हैं एक्सपेंस, तो एक्सपेंस 196 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 204 करोड़ का था, एक साल पहले 201 करोड़ का था। तो यहाँ पे जो एक्सपेंस है कम आ रहा है, क्वार्टर क्वार्टर भी साल दर साल भी। प्रॉफिट या लॉस बिफोर टैक्स देखेंगे तो यहाँ पे कंपनी को दो करोड़ के आसपास लॉस देखने मिल रहा है और ये स्टैंड लोन बेसिस पे है। उसके पिछले क्वार्टर दो लाख का प्रॉफिट था और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एक करोड़ के आसपास लॉस था। तो क्वार्टर क्वार्टर तो लॉस जो है वो ज़्यादा है पिछले क्वार्टर में, क्योंकि प्रॉफिट था, एक साल पहले लॉस ज़्यादा था लेकिन अभी उतना नहीं है, कम लॉस है। अगर आप यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखेंगे तो यहाँ पे ऑलमोस्ट आपको दो करोड़ का लॉस देखने मिल रहा है। पिछले क्वार्टर में ऑलमोस्ट चालीस लाख का लॉस था, एक साल पहले पाँच करोड़ का लॉस था। तो यहाँ पे अगर आप कंपेयर करेंगे तो क्वार्टर क्वार्टर वीक है, साल दर साल ठीक ठाक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट होगा कंसोलिडेटेड, वही चलिए चेक करते हैं। तो चलिए देखते हैं कंसोलिडेटेड बेसिस के रिजल्ट। यहाँ पे अगर आप देखेंगे सत्रह सौ बारह करोड़ की इनकम है, पिछले क्वार्टर में सोलह सौ नब्बे करोड़ की थी। ये गाड़ी वाले भी ऐसे ही हैं, अपना हॉर्न बजाएंगे, कभी बुलेट लेके चले जाएंगे, हम तो वीडियो बना रहे हैं, डिस्टर्ब कर रहे हैं लोग। चलिए इनकम अगर आप देखें क्वार्टर क्वार्टर इनकम यहाँ पे ज़्यादा है, साल दर साल भी इनकम ज़्यादा है। एक्सपेंस अगर आप देखेंगे यहाँ पे टोटल एक्सपेंस, तो एक्सपेंस सोलह सौ पच्चीस करोड़ का है इस क्वार्टर में, पिछले क्वार्टर में सोलह सौ एक करोड़ का था, एक साल पहले पंद्रह सौ इक्यावन करोड़ का था। तो एक्सपेंस यहाँ पे क्वार्टर क्वार्टर ज़्यादा है, साल दर साल भी ज़्यादा है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखेंगे तो एक सौ एक करोड़ का प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखने को मिल रहा है। पिछले क्वार्टर में अट्ठानवे करोड़ का था, एक साल पहले आठ करोड़ का था। तो यहाँ पे प्रॉफिट बढ़ा है, क्वार्टर क्वार्टर भी साल दर साल भी। नेट प्रॉफिट छः करोड़ के आसपास है, छः छाछठ करोड़ के आसपास है, माफ़ करिएगा। पिछले क्वार्टर में बासठ करोड़ का था प्रॉफिट, एक साल पहले सोलह करोड़ का लॉस था। तो यहाँ पे जो प्रॉफिट है वो उसमें इजाफा है, क्वार्टर क्वार्टर भी साल दर साल भी। कंपनी के जो रिजल्ट है मेरे हिसाब से वो अच्छे आए हैं। अब देखिए स्टॉक में आज तेज़ी हमें देखने को मिली भी थी, लेकिन स्टॉक में प्रेशर भी आया है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे मोमेंटम आया था, ऑलमोस्ट वॉल्यूम भी देखिए आया है दो बज के पच्चीस मिनट पे वॉल्यूम भी आया है और स्टॉक भी भागा है। और उसका वजह यही है कि रिजल्ट अच्छे हैं, रिजल्ट अच्छे आए थे दो बज के चौबीस मिनट पे जैसे रिजल्ट पोस्ट हुए स्टॉक भाग गया, क्योंकि यहाँ पे आपको पता है मार्केट ओपन है और रिजल्ट आ गए, तो इंस्टेंटेनियस आपको प्रेशर देख, मतलब प्रेशर अगर वीक है तो प्रेशर अच्छा है तो मोमेंटम देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे फिर से मुझे लगता है स्टॉक जो है अगर यहाँ पे खुलता है तो यहाँ पे फिर से एक रैली दे सकता है छः सौ बीस तक मेरे हिसाब से मंडे को ये स्टॉक जा सकता है अगर ये स्टॉक पाँच सौ नब्बे के ऊपर खुलता है। तो अगर आप इसमें इंट्राडे के लिए प्लान करना चाहते हैं, वैसे मैं तो नहीं कहूँगा इसको, जब भी आप स्टॉक को उठाइए डिलीवरी में काम करिए। इंट्राडे में आपके पास लिमिटेशन है कि सेम डे पे ही स्टॉक मूवमेंट करे, ठीक है, बहुत सारा कॉम्प्लेक्सिटी आ जाता है। तो यहाँ पे अगर स्टॉक पाँच सौ चौरानवे और पाँच सौ इक्यानवे के बीच में मिल जाता है तो बहुत अच्छा वहाँ पे एक एंट्री पॉइंट होगा, वहाँ से 620 के लिए टारगेट के लिए आप चाहे तो जा सकते हैं। बाकी एक स्टॉक मैं आपको बता देता हूँ जो स्विंग ट्रेडिंग के लिए बढ़िया है और स्टॉक का नाम है सिम्फनी लिमिटेड। इस स्टॉक में अगर 950 का लेवल क्रॉस होता है तो स्टॉक में बहुत बड़ा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। यहाँ पे हालांकि एक बार ट्रैप भी कर चुका है स्टॉक, लिक्विडिटी ले करके यहाँ पे बायर्स को एंटर करा करके फिर से उनका एसएल एक बार खा चुका है, तो दोबारा यहाँ पे फिर से मोमेंटम आ सकता है। मेरे हिसाब से अगर यहाँ से स्टॉक भागा तो 1040 तक आराम से जाएगा। सर्किट भी स्टॉक में लग सकता है, क्योंकि आप देखिए मोमेंटम छोटा मोटा नहीं होता। ये देखिए, ये प्रीवियस हिस्ट्री देखिए, वहाँ समझ में आएगा कितना बड़ा मोमेंटम है ये। इस कैंडल का मोमेंटम चौदह परसेंट है। तो स्टॉक में जब रैली आएगी तो बहुत तेज़ी से आएगी। बहुत दिनों से कंसोलिडेशन दिखा रहे हैं और यहाँ से अगर डिविडेंड के पहले अगर स्टॉक में मोमेंटम आ जाता है सात तारीख के पहले, तो स्टॉक बहुत अच्छा यहाँ से परफॉर्म करेगा और इसमें चौदह पंद्रह परसेंट का मोमेंटम भी मिल सकता है। अगर यहाँ से चौदह पंद्रह परसेंट का मोमेंटम मिला तो भी बहुत अच्छा, आ, मतलब कि बहुत अच्छा खासा स्टॉक भाग चुका होगा, एक हज़ार अस्सी तक तो आराम से जा ही चुका होगा। तो ज़रूर इसको चाहे आप स्विंग ट्रेडिंग के लिए कंसीडर कर सकते हैं और नौ सौ बावन के आसपास मेरी एंट्री इसमें होगी। बाकी जो भी मैंने बताया कि ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, जस्ट एनालिसिस जो मैंने साझा की कि यहाँ से मोमेंटम आ सकता है, ये मैंने बताया। अब आपको बाय करना ना करना ये आपके ऊपर है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। टेलीग्राम चैनल को अवश्य रूप से ज्वाइन करिए, वहाँ पे भी अपडेट हम साझा करते रहते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।